हेलो फ्रेंट वेलकम टू शेयर मार्केट लाई मैं हूँ सागर और आज के वीडियो में हम बात करने वाले आज के बाजायर की सबसे बड़ी उथल पुथल की यहां पे जिस तरीके से रिलाइंस इंडर्ष्टी ने क्वाटर टू के नतीजे पेश किये थे फ्राइडे की शाम को और उसके बाद यहां पे आज एक तगड़ी गिरावट जो है रिलाइंस इंडर्ष्टी के शेयर में देखने को मिल रही है लेकिन वहीं पे बैंक निफ्टी में एक तगड़ी ते यहां पे जो तेजी जो थी यहां रिलाइंस के दम पे वह आज कहने के फिजल आउट होती ही दिख रही है लेकिन उसको यहां पे मैनेज कर रहा है बैंकिंग श्टॉक्स बैंक निफ्टी और खासकर NBFC स्टॉक्स जो कि यहां पे अच्छी कासी तेजी के साथ कामकाज कर यहां पे जो प्रिवेस क्लोस था दो हजार चोहन रुपए का था और एक सो साथ रुपए की तगड़ी गिरावर्ट जो है आज की दिन है देखने पूरे लगबग आठ परसेंट तक स्टॉक तूटता हुआ दिखाई दिया है ओपनिंग जो थी दो हजार से खोला वहां से सेलिंग प्रेशर इतना तगड़ा था कि श्टॉक देखते ही देखते दो हजार की नीचे चला गया उसका लगातार ये श्टॉक गिरता हुँ दिखाई दिया अठारा सो पच्चासी का लो अभी तक प्रेजेंट ली लगता हुआ दिखाई दे चुका है मार्केट में यहा यहां पर प्रेशर बढ़ता हुआ दिखाई दिया बात करें अगर आज के वॉल्यूम्स की तो लगबख 4 करोड शेरों के आसपस तक के वॉल्यूम जो है प्रेजेंट मार्केट में भी देखने को मिल चुके 7,637 करोड रोपे की शेर अभी तक ट्रेड हो चुके यहां पर जो है निफ्टी में सबसे हेवी वेट श्टॉक की अगर हम बात करें तो रेलाइंस इंडिस्ट्री है तो निफ्टी पे यहां पर प्रेशर साफ देखने को बढ़ रहा है 6,64,000 करोड की फ्री फ्लोट मार्केट केप इस कंपनी की है और टोटल मार्केट केप लगबख साड़े चार सुर पर टूटता हो दिखाई दे रही यहां पर उपरी लेवल पर जो लोग फस्ट चुके हैं वो डेफिनिटली थोड़ा निरास यहां पर होंगे क्योंकि उपरी लेवल पर न्यूस के दम पर पहले रिलाइंस जियो में एक के बाद इक इन्वेश्टमन वा रहा है वह अभी इस स्टॉक को कहिना कर ड्राइव कर रहा है नीचे की तरफ तो यहां पर हो सकता है आपको कुछ दिन गिरावट के सिलसले देखने को मिल सकते हैं यहां से एकदम वीशेप रिकवरी आजाएगी इसकी उम्मीद यहां पर इतनी जल्दी लगाना असान नही तो आज की दिन लगबग लगगर दो बजे के आसपास तक कि अगर हम बात करें सवा तीन क्रोड शेर जो है वो ट्रेड होते हो दिखाए दिये लगबग एक क्रोड शेर उपर की डिलिवरी है यहां पर आज की दिन क्लॉक होती हो दिख रहे तो अच्छी खासे डिलिवरी की तो आप देख सकते चार्ट में तगड़ी गिरावट जो है आज के दिन की देखने को मिली है हमने पहले भी बात की थी कि इस स्टॉक में रिलायंस में जो लेवले 2000 का बहुत ही इंपॉर्टन लेवल है और 2000 के नीचे यहां पर पहली बार ऐसा हो रहा है कि यहां पर यह हमने बात की थी कि 2000 के लेवल पर सपोर्ट लेके रिकवर ने कोशिश कर था नतीजह से पहले नतीजह कोई खास बाजार को पसंद नहीं है एक्सपेक्टेशन के उन साथे खली जीओ के नतीजह अच्छे थे लेकिन बाकी जो इसका में कोर विजनस है पेट्रोकेमिकल वहां की लगबग निकल के आता है 1827 के आसपास तो सबसे पहला टार्गेटी होगा जहां पर इसको एक सपोर्ट मिर सकता है और यही 1827 का जो लेवल है वो आपको याद होगा AGM के दिन भी लगबग क्लोजिंग बेसिस के आसपास पर या उस दिन के इंट्राडे लोग की अगर हम बात करते हैं तो वो यही लेवल थे जहां पर 2827 तक आता हो दिखाई दिया था आप यह देख सकते हैं जिसको मैं हाइलाइट कर रहा हूं यहां पर करसर से यह वो लेवी वॉल्यूम्स के साथ तो डेफिनिटली यहां पर अब जो यह दो हजार का लेवल है वो रिजिस्टेंस के रूप में काम करेगा तो जब कभी भी यह दो हजार का रिजिस्टेंस अब बाहर निकलेगा तब उम्मीद होगी कि आप उपर की तरफ के मुह देख सकते है तो यहां पर जिसकी जबी की शॉट पोजिशन है उसके लिए 2000 का स्टॉप लॉस होगा और वो उपर की तरफ यहां पर नीचे की जो रैली है उसको यहां पर राइट कर सकता है लेकिन उपर की तरफ अगर हम बात करें तो जो रियल तेजी वह 2000 के उपर क्लोजिंग बेसिस पर होने के बाद ही आती दिखाए दीग और मोटा मोटा का आ जाए तो परसों का दो हजार चोवन का जो क्लोजिंग बेसिस पर लेवल है वह स्विंग है यहां पर तो वह एक अच्छा घासा जो लॉंग टाम के होंगे शॉट इंवेस्टर उनके लिए यहां पर इस टॉप करेक्शन मिलता है अच्छे खासे नीचले लेवल देखने मिलते हैं अगर लगबग 1700-800 के असपास तके तो जादा अच्छा होगा सेफटी के लिए भी लेकिन अगर बात करें यहां पर बैंक निफ्टी की तो दोस्तों यहां पर बैंक निफ्टी में एक अच्छा खासा उ परिज्द्देश्स ने को मिल सकता है यहां पर नायचे का मूब दिखा सकता है लेकिन आज के दिन बैंक निफ्टी ने जो दिखाया I.C.S.A. बैंक की जो नतीजे थे उसने यहां पर फ्यूल करने का काम किया I.C.A. बैंक के नतीजे जो आते हैं दिखाई दे सेटरेडे की साम को मार्केट को पसंद आया और आइसे इसे बैंक में लगबग यहां पर अच्छी खासी तेजी थी वह यहां पर बनती हुई दिखाई दी लगबग आईसे इसे बैंक की अगर प्रेजेंटली बात करें तो चारसो बैंक निफ्टी भी आज के दिन लगबग लबच 24,800 के लेवल यहां पर बैंक निफ्टी ने पार के थे प्रॉफिट बुकिंग काने यहां पर थोड़ी सी गिरा और डेफिनिटली देखने में लेकिन बैंक निफ्टी में 25,000 के लेवल पार होने के बाद दोस्तों बहुत के बहुत भी जबर जर्शोट कवरीं की सम्झावनारा वा बनी दिखाई दें यहां पर जिस तो के 200दी में के क vagran के सब्सक्राइब पार किया अचया इसप्छान की लेकिन जब recovery चालू हुई यहाँ पर तो 5 दिन के अवरेज ने यहाँ पर चाट पर 50 दिन के अवरेज अगर इसको पार करती तो यहाँ पर जो प्रिवियस हाई था लगबग 25,200 के आसपास का यह इंपॉर्टन लेवल है यह सारे उन लोगों के लिए stop last है यहाँ पर बैंक निफ्ट कर देखने को मिल सकती है जिस तरीके से आप बैंकिंग श्टॉक रियक करते हुए दिखाई दे रहें यहाँ पर जो दो तीम खबरे बैंक निफ्टी को ड्राइव करते हुए दिखाई देर अगर उसके हम बात करें तो सबसे पहले जो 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 यहाँ पर बैंकों के फिवर में हो सकते हैं इसकी भी खुशी यहाँ पर मार्केट मना रहा है जिस तरीके से सारे बैंकों के नतीजे आते हुए दिखाई दे रहें वो पॉजिटिव आते हुए दिखाई दे रहें तो यहाँ पर बैंकिंग सिस्टम यहाँ पर अच्छा मजबूत होता हुए दिख सकता है इस खूसी में भी banking stock भाग रहे हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जिस तरीके से करके दिन अब यहाँ पर अमेरिका में closing और चुनाव होने वाले हैं और उसके नतीजे जो चार और पांच तरीक तक आने वाले तो इससे पहले बहुत से जो short लोग है वो यहाँ पर करने में भी लगे हुए हैं तो यहाँ पर ग्लोबल मूड और महल जो है वह यहाँ पर डेफिनेटली बैंक निफ्टी को short term के प्रभावित कर सकता है यहाँ पर दोनों ही साइट की लोगों के लिए रिस्क जो है वह बहुत बढ़ी होगी क्योंकि यहाँ पर इलेक्शन वा को कोई negative news या positive news आएगी तो उसके उपर आपको सीधा सीधा reaction देखना मिलेगा क्योंकि इसी हफते 5 तारिको weekly expiry तो expiry से पहले भी बड़ी position जो है वह करते भी दिखाई दे सकती है support की अगर हम बात करें bank nifty की तो कल का जो level था जो की closing basis पे लगबग 23,800 के आसपास वह एक अ stock bottom support होगा यानि कि अगर 20,000 का level definitely तो उसके बाद नीचे में यहाँ पर आपको गिरावट बढ़ती हुई दिखाई देगी ही देगी और इसके बाद आपको यह level थोड़े और zoom होते हुँ दिख सकते हैं लेकिन अगर यहाँ पर 25,000 के उपर stock जाएगा तो यहाँ पर आपको अगर आप देखेंगे अभी तो फिलाल यहाँ पर आपको किसी प्रकागा कोई overbought situation देखने को नहीं मिलेगा तो यहाँ पर अच्छी खासी रूम है उपर जाने के लिए और अभी भी जो presently RSI का level काम काच कर रहा है उस 62 के आसपास है daily chart पे तो यह definitely यहाँ पर अच्छा का करने कोशिश करें positive direction बनी हुई है तो अभी momentum में और direction में कोई भी गिरावट के संकेत फिलाल दो दिखाई नहीं दे रहे है शौट टम वोलेटलीटी डेफिनिटली रह सकती क्योंकि मार्केट में जो वोलेटलीटी है वो 25 को कर चुके पार तो यहाँ पर आपको definitely results से पहले और साथ ही साथ जो election है उसके पहले आपको कुछ न कुछ तो वोलेटलीटी देखने को मिलेगी दोनों ही साइट के move तो जरू होंगे single direction में market भागेगा ऐसा तो फिलाल कहना अभी मुश्किल लगता है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ पर वीडियो आपको जो ह सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरू करें मैं आप से मिलता अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई and थेंक यू